सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।
जी हाँ साथियों, इस वक्त की बड़ी खबर की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि प्री बीएसटीसी जिसे d.el.ed के नाम से भी जाना जाता है, बीएसटीसी की जो काउंसलिंग हो गई है फर्स्ट राउंड की, उसके बाद upwardmovment का एक ऑप्शन प्रारंभ होने वाला था, वो ऑप्शन प्रारंभ हो चुका है। आज हम बात करेंगे प्री बीएसटीसी यानी pri d.el.ed की upwardmovment आपको किस प्रकार करना है। अगर आपको अपनी पसंद की चॉइस की यानी पसंद की कॉलेज आवंटित नहीं की गई है फर्स्ट राउंड में तो आप इसके लिए पात्र होंगे। अब इसके लिए आपको क्या करना होगा और कैसे करना होगा आज के इस वीडियो में जानेंगे। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मोतीलाल कनौजिया और आप देख रहे हैं Royal Teacher. चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो और बताते हैं आपको upwardmovement का ऑप्शन कहाँ और कैसे दिखाई देगा। इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, अपने गूगल में जाकर टाइप करना है pri d.el.ed dot com. ये आप अपने मोबाइल से घर बैठे भी काम कर सकते हैं। तो इसके लिए नीचे की ओर जब जाएंगे तो आपके सामने ये pri d.el.ed examination 2022 की एक वेबसाइट ओपन हो जाएगी। इसको क्लिक कीजिए। क्लिक करने पर पंजीयक शिक्षा विभाग 2022 की जो वेबसाइट है pri d.el.ed यानी प्री बीएसटीसी की, तो ये वेबसाइट आपके सामने आती है। तो यहाँ पे आपको जूम करके दिखा दिया जाएगा। आपको देखिए कैंडिडेट लॉगिन पर क्लिक करना है। ये जो कैंडिडेट लॉगिन है इसके ऊपर क्लिक कीजिए तो ये वेबसाइट आपके सामने इस तरह से खुल के आ जाएगी। Welcome to pri d.el.ed examination लिखा आ जाएगा। तो यहाँ आपको नीचे की ओर क्लिक करना है तो एप्लीकेशन लॉगिन में जाना होगा। आपके पास लॉगिन आईडी पासवर्ड आपका होगा ही, तो यहाँ पे साइन इन कर दीजिए। अगर आप अपने पासवर्ड को भूल चुके हैं तो फॉरगॉट पासवर्ड पर क्लिक करके यानी क्लिक here पर क्लिक करके भी आप नया पासवर्ड प्राप्त कर सकते हैं। तो फिलहाल हमारे पास पासवर्ड पहले से है तो साइन इन के ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने पर दोस्तों हमें आईडी पासवर्ड मांगा जाएगा। तो आईडी पासवर्ड डालने के बाद हमारे सामने इस तरह का डैशबोर्ड ओपन हो जाता है। यहाँ विभिन्न ऑप्शन नजर आ जाएंगे, जैसे माई एप्लीकेशन है, प्रीव्यू फॉर्म है, अलॉटमेंट लेटर है, एप्लीकेशन एडमिशन स्लिप है। तो यहाँ नीचे की ओर जाएंगे तो upwardmovement का एक ऑप्शन आपको नज़र आ जाएगा। तो यही upwardmovement है, इसको क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने पर दोस्तों आपके सामने सबसे पहले तो आपको फर्स्ट राउंड में कौन सी कॉलेज अलॉट हुई है वो कॉलेज यहाँ पे दिखाई दे देगी। तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन आईडी, कोर्स और राउंड ये सब नज़र आ जाएंगे। तो यहाँ पे पीछे एक्शन बटन का एक ऑप्शन है और व्यू का है, तो व्यू के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जब आप व्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो upwardmovement के लिए जो मोस्ट इम्पोर्टेंट जो खबर है या यूँ कहें उसके लिए जो निर्देश है वो आप सभी आप एक बार पर पढ़ लीजिए। यहाँ पे बात बताई गई है कि upwardmovement यदि आपको पहली पसंद से आवंटित सीट नहीं मिलती है तो आप upwardmovement के लिए पात्र है। यदि किसी परिसर में बेहतर उच्च पसंद के शैक्षणिक कार्यक्रम में प्रवेश की पेशकश की जाती है तो आपको एक नई सीट आवंटित की जाएगी। अर्थात आपका upwardmovement हो जाता है तो आपको एक नई सीट आवंटित की जाएगी और पिछली सीट खाली हो जाएगी। पिछला कॉलेज जो भी आपको आज तक आवंटित हो रखा है वो, वो सीट खाली हो जाएगी और नया कॉलेज आपको आवंटित हो जाएगा। अन्यथा आप वर्तमान में संचालित स्वीकृत शैक्षिक कार्यक्रम के साथ जारी रहेंगे। आपको इसमें हाँ या ना का विकल्प देना होगा। अगर आप हाँ करते हैं तो upwardmovement के लिए आप आगे बढ़ेंगे। अगर नहीं ना का चयन करते हैं तो upwardmovement में सम्मिलित आप नहीं होंगे और आपकी सीट है वो वहीं पे फ्रीज हो जाएगी। साथ ही विशेष नोट ये है कि जो उम्मीदवार किसी विकल्प का चयन नहीं करेंगे उन्हें upwardmovment में सम्मिलित के लिए विचार नहीं किया जाएगा, उनकी सीट अपने आप फ्रीज हो जाएगी। तो नीचे की ओर चलते हैं तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, क्या आप upwardmovment के लिए आवेदन करना चाहते हैं, तो आपको हाँ या ना सेलेक्ट करना होगा। और एक और नोट यहाँ पे है कि यदि एक बार आपने यह फॉर्म सबमिट कर दिया उसके बाद कोई परिवर्तन नहीं किया जाएगा। तो अगर आप upwardmovment चाहते हैं तो आप इसके ऊपर यस करें। तो आपके सामने दो ऑप्शन खुल के आ जाते हैं, यस और नो। तो अगर यस करना है यानी upwardmovment चाहते हैं तो यस के ऊपर क्लिक कर दीजिए और पास आ रहे ग्रीन कलर के बटन सबमिट के ऊपर आपको एक बार क्लिक कर देना है। तो आपके सामने डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, are you sure you want to process, क्या आप निश्चित रूप से आगे बढ़ना चाहते हैं, तो आप ओके बटन के ऊपर क्लिक कर दीजिए। तो आपके सामने एक upwardmovment का पेज ओपन होगा जहां आपको वापस application ID, course, institute, college name जो पहले से अलॉट है वो नजर आ जाएगा। उसके बाद एक्शन बटन के रूप पर आपको स्टेटस में यस बटन लिखा आ जाएगा, यानी आपने upwardmovment के लिए आवेदन दिया है। धन्यवाद साथियों, उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को जरूर दबाएं एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।